हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार, jyotish gyan में आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। जैसे कि हमने आपसे वायदा किया था, 7 मार्च या उसके आसपास हम आपको राहु की गोचरी अवस्था जो 18 महीनों के लिए हुई है उसका हम क्या-क्या उपाय करें और कैसे जानें कि ये 18 महीने राहु के सफ़र के हमारे जीवन के लिए कैसे रहने वाले हैं, है ना दर्शकों। तो आइए बात करते हैं राहु के इस विशेष सफ़र की। 7 मार्च 2019 से राहु अपनी राशि को परिवर्तन कर चुके हैं। कर्क राशि से निकल करके मिथुन राशि में 18 महीने के लिए आ गए हैं। राहु वक्र गति से चलते हैं, उल्टी चाल से चलने वाले ग्रह हैं, एक छाया ग्रह हैं, 7 ग्रह होते हैं और जिसमें राहु केतु छाया ग्रह माने जाते हैं। राहु 18 साल एक महादशा में रहते हैं और 18 महीने के लिए एक राशि का परिवर्तन करते हैं। आज हम बात करेंगे जिन जातकों का वृषभ लग्न है वो जातक कैसे जाने कि उनके लिए ये 18 महीने का सफ़र खुशियां देने वाला है या खुशियों को छीनने वाला है। लेकिन मैं अपने सभी दर्शकों से एक बात कहूँगा, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। देखो, परिस्थितियां कितनी भी विपरीत क्यों ना हो जाएं, यदि हम सफलता के साथ आगे बढ़ें, कुछ अच्छे उपायों के साथ आगे बढ़ें, तो वक्त हम मुट्ठी में ला सकते हैं। बड़ों का आशीर्वाद, भगवान की साधना, इबादत से बहुत कुछ हो सकता है, है ना। वृषभ लगन, अब मैंने राहु की तो बात की, राहु के बारे में एक चीज़ और बता दूं कि 7 मार्च 2019 से 18 महीने के लिए राहु जो है अपनी उच्च राशि में, मिथुन राशि में आ गए हैं। वृषभ लगन वाले जातकों के लिए ये बहुत बुरा संदेश नहीं है, बहुत अच्छा उनके संग ये 18 महीने का सफ़र ईश्वर की कृपा से व्यतीत होने वाला है। लेकिन बीच-बीच में जो गोचरी अवस्था आती है, भाई राहु तो बदल गए 18 महीने के लिए, लेकिन बीच-बीच में और ग्रह भी तो आते हैं ना भाई। मंगल का भी परिवर्तन आता है, सूर्य का भी आता है, चंद्रमा का भी आता है। तो जब जब राहु के साथ अशुभता वाले कोई ग्रह बैठेंगे या शत्रुता वाले कोई ग्रह बैठेंगे, मित्र ना होकर के अमित्र ग्रह बैठेगा, तो वो कुछ पीरियड कमजोर भी जा सकता है।
कुल मिलाकर के हमारा हर समय अच्छा जाए और राहु यदि कहीं 18 महीनों के लिए बहुत बड़ी अशुभता हमारे लिए लेकर के आते हैं तो हमें क्या विशेष उपाय करने होंगे, आज इस विशेषांक में आपको जानने को मिलेगा। मेष लगन के लिए हमने बताया, अब वृषभ लगन की बारी है। इसके बाद अप टू मीन लगन तक हम आपको बताते जाएंगे। आपका, आपके रिश्तेदारों का, भाई बहनों का, किसी का भी आ, आगे के लगन हो सकते हैं या आपका ये लगन हो तो आप इसको सुनिएगा, इस विशेषांक को पूरे को सुनिएगा। राहु जहां पर भी बैठते हैं तीन दृष्टियों से देखते हैं, पंचम दृष्टि, सप्तम दृष्टि और नवम दृष्टि। राहु की दृष्टि में अमृत भी है और राहु की दृष्टि में जहर भी है। राहु बहुत अच्छा सा संदेश देने में भी सक्षम है, रंक को राजा बनाने में सक्षम है और राजा को रंक बनाने में सक्षम है। ये कदापि ना भूलें। और जो लोग सट्टा शेयर मार्केट के कामों में लगे हुए हैं उनके लिए राहु बहुत सफलतम सोपान भी देंगे और असफलतम सीढ़ियां भी उनको गिराएंगे। तो हमें ये सारी चीज़ें ध्यान रखना। आइए प्रस्तुत करते हैं वृषभ लगन की कुंडली। तीन दृष्टियों से आप राहु को भी पहचानें। ये वृषभ लगन की कुंडली है और वृषभ लगन के हिसाब से आप देख रहे हैं कि राहु आपके द्वितीय भाव में आ गए हैं, यानी कि मिथुन के राहु हैं और द्वितीय भाव में बैठ करके तीन दृष्टियों, हमने तीन एरो के माध्यम से आपको बताया है। अब इन एरो के बारे में और इन तीनों दृष्टियों के बारे में हम आपको थोड़ा सा समझा भी देते हैं, आप जानने का प्रयास करें। देखिएगा, राहु द्वितीय भाव में आ गए हैं, धन भाव में राहु आ गए हैं उच्च राशि के, तो निश्चित तौर से धन के खजाने खुलेंगे, धन के लिए आपका योग अच्छा रहेगा। ये जो सफ़र है 18 महीने का, ईश्वर की कृपा से अच्छा जाना चाहिए। आपके कुटुंब से भी आपको प्रेम मिलने के पूरे पूरे चांस हैं, क्योंकि द्वितीय भाव आपकी वाणी का, कुटुंब का, बहुत चीज़ों का होता है। लेकिन वाणी में बैठ गए हैं, इसलिए वाणी बोलते समय आपको ध्यान रखना है किसी के प्रति कोई अशब्द ना निकल जाए। वैसे तो हर हालत में ये बुरा होता है, लेकिन ख़ास तौर से राहु यहाँ बैठ गए हैं ना, तो थोड़ा वाणी को नोकीली बना देते हैं, कई बार कर्कश बना देते हैं, कई बार जैसे ऑल पिन चुभती है ना, ऐसी हमारी वाणी किसी को चुभने लगती है। तो जिनका वृषभ लगन है मेरे दर्शकों, सोचते समय, विचारते समय, बोलते समय हमें हर क्षण ध्यान रखना कि हम क्या बोल रहे हैं उस समय में अच्छा। तो मेरे सभी दर्शकों इस बात का ध्यान रखें कि बोलते समय हमें विचार करके ही बोलना है, सोच समझ कर ही किसी से वायदा करना है, सोच समझ कर ही किसी के बारे में कोई बात हमको करनी है, नहीं तो कहीं ना कहीं आ, किसी मुसीबत में भी आप पड़ सकते हैं। ठीक, ये ध्यान रखें। अब राहु की जो दृष्टि है, वो राहु की दृष्टि तीन योगों में हम आपको बता रहे हैं। आपके द्वितीय भाव में राहु हैं वृषभ लगन के हिसाब से, पंचम दृष्टि आपके छठे भाव में पड़ रही है, यहाँ तुला राशि है। आपके लिए रोगों में शांति आएगी। जो लोग गठिया बाई से पीड़ित हैं या घुटनों के नीस के रोग से पीड़ित हैं, उनके लिए ये अच्छा संदेश है, अच्छी खुशखबरी है। जो लोग अपने शत्रुओं से पीड़ित हैं उनके लिए भी ठीक ठाक रहेगा, कोई ऐसी घबराने की बात नहीं है। अब हम राहु की दृष्टि की बात करते हैं। सप्तम सप्तम दृष्टि आपकी आ रही है अष्टम भाव में। अष्टम भाव में शनि गोचर के वहां विराजमान है, केतु विराजमान है, लेकिन अष्टम भाव में आने से कई बार, क्योंकि शनि भी वहां आ गए हैं अष्टम भाव में, तो थोड़ा स्वास्थ्य गिर सकता। अपनी हेल्थ का ध्यान रखें। <clears throat> मूत्राशय से संबंधित रोग होने के भय हमें लग सकते हैं अट्ठारह महीनों में। कहने का भाव अपनी रोग के प्रति, अपनी बीमारियों के प्रति, अपने स्वास्थ्य के प्रति सजगता की आवश्यकता है, है ना। बस ये थोड़ा सा ध्यान रखें। अब क्या करें वो भी बताऊंगा। अब राहु की हम तीसरी दृष्टि की बात करते हैं, नवम दृष्टि की। नवम दृष्टि राहु की वृषभ लग्न के हिसाब से दसम भाव में आ रही है, जहां शनि की राशि विराजमान है, कुंभ राशि विराजमान है। अब देखिएगा, शनि की जो दृष्टि है और राहु की जो दृष्टि है, ये कई बार हमें बहुत अच्छा फल देने वाली भी होती है। तो यहाँ राहु की दृष्टि की बात कर रहे हैं। राहु की जो दृष्टि है छठे भाव में आपके लिए रोगों के लिए अच्छी है, शत्रुओं के लिए अच्छी है। अष्टम भाव में थोड़ा अच्छा नहीं है, बीमारियों का ध्यान रखें, रोगों का ध्यान रखें, स्वास्थ्य का ध्यान रखें। और दसम भाव में जो राहु की दृष्टि है वो आपके व्यापार के लिए हलचलें ला सकती है। शेयर, सट्टा आदि इस प्रकार के व्यापार या तेल तिलहन आदि का व्यापार, रुई कपास का व्यापार, बहुत सारे ऐसे उड़ा उतार चढ़ाव के जो व्यापार होते हैं, वहाँ हमें सोच समझ करके फैसला लेना है। किसी व्यक्ति से बोलते समय सोच समझ करके फैसला लेना है। क्यों? वाणी भाव में राहु उच्च राशि के विराजमान है, तो कई बार बड़ा तेजी करा देते हैं, बड़ा फुर्दनी काम करा देते हैं। तो इन सब चीज़ों को हमें अवॉइड नहीं करना है, ध्यान रखना है। कंक्लूजन पे आता हूँ तो कुल मिलाकर के शत्रुओं को हिलाने वाला समय है, रोगों पे विजय प्राप्ति का भी समय है, तो एक तरफ स्वास्थ्य का ध्यान रखने का भी पूर्ण तरीके से समय है। और व्यापारिक दृष्टि से यदि मैं बात करता हूँ, व्यापारी वर्ग की बात करता हूँ, तो व्यापारी वर्ग के लिए ये समय अच्छा रहना चाहिए। छात्र वर्ग की बात करता हूँ, स्टूडेंट वर्ग की बात करता हूँ, तो थोड़ा सा सावधानी का समय है। और यदि जो स्पीच स्पीच देते हैं, वक्ता हैं या नेता हैं, तो वहाँ उनके लिए कोई वक्तव्य ऐसा हो सकता है या कोई ऐसा, वहाँ उनके लिए थोड़ा सा ध्यान रखने की स्थिति है, बोलते समय नाप करके बोला जाए। ठीक, अध्यापक वर्ग हो <clears throat> अध्यापक वर्ग हो या किसी ऐसे क्षेत्र से जुड़े हों जहां हमें किसी को समझाना पड़ता हो, है ना, मैन पावर का काम हो या कोई ऐसा काम हो, तो वहाँ पर भी थोड़ा सतर्कता का ध्यान रखें। लेकिन राहु कुल मिलाकर के आपके लिए फायदेमंद है, आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। बस कुछ विशेष उपाय कर लीजिएगा, मजा आ जाएगा। उपाय क्या करें?
उपाय बता रहे हैं, बहुत अच्छा उपाय बता रहे हैं। आपको क्या करना है, शनिवार की सुबह आप चींटियों को मीठा आटा, उसमें थोड़ा तिल मिला लें, या जिसको तिल चोली कहते हैं, बाजार से बना बनाया भी मिल जाता है, नहीं तो मीठा आटा उसमें थोड़ा काला तिल मिला लें, और वो 11 शनिवार या 16 शनिवार 4 महीने तक सुबह सुबह चींटियों को डालें, उचित फल की प्राप्ति होगी। इसी के साथ साथ शाम के समय राहु का बीजात्मक मंत्र शनिवार की शाम को पढ़ें, ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम से राहे नमः, अति उत्तम फल देगा। ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम से राहे नमः बहुत शुभ फल देगा। एक माला कर लिया करें, या 5 मिनट कर लें, या 108 बार कर लें। हर शनिवार भी कर सकते हैं 18 महीनों तक, नहीं तो केवल 16 शनिवार करने से भी मजा आ जाएगा। एक लास्ट उपाय और बता देते हैं, किसी भी <clears throat> शनि मंदिर में या किसी महाकाली के मंदिर में, यानी कि कहने का भाव शनिदेव को या काली माता को या हनुमान जी को, एक नारियल, एक नारियल, 5 लड्डू और मीठे तेल का दीप अर्पण करने से भी राहु के समस्त दोष नष्ट होते हैं। तो दर्शकों, 3 उपाय, चींटियों को तिल मिला मीठा आटा, और एक दुर्गा कवच तो मैं बताता ही बताता हूँ, प्रतिदिन दुर्गा कवच या केवल शनिवार की सुबह राहु के प्रकोप से बचने के लिए दुर्गा कवच, और साथ में मैंने नारियल, लड्डू और ये आपको दीप का प्रयोग बताया, ये कर सकते हैं। इससे आपको राहु जो भी असफल स्थिति आपके लिए कहीं बन जाए राहु के संयोग से या किसी दूसरे के ग्रह के संयोग से, वो असफल स्थिति नहीं बनेगी, वो स्थिति आपके लिए शुभता में परिवर्तित हो जाएगी। तो आज जो मैंने छोटे-छोटे 2-4 उपाय बताए हैं, इन्हें करें, इससे बहुत अच्छा आपको लाभ मिलेगा। चींटियों को काला तिल डाल करके मीठा आटा बहुत शुभ होता है। राहु जब हमारे इस प्रकार से परिवर्तन करते हैं, राहु देखो रोज तो परिवर्तन करेंगे नहीं, अब 7 मार्च को परिवर्तन हुआ है, 18 महीने के लिए छुट्टी, ठीक। तो आपसे जितना भी मन पड़ सके करें, लेकिन दुर्गा कवच यदि रोज पढ़ लें, भैरव अष्टोत्तर नामावली रोज पढ़ लें, आपके लिए अधिक अत्यधिक शुभता का संदेश मिलेगा। घबराए ना, बच्चे बड़े बूढ़े किसी के भी लिए हम ये उपाय कर सकते हैं और स्वयं के लिए भी कर सकते हैं जिनका वृषभ लगन है। दर्शकों, उम्मीद करता हूं वृषभ लगन वाले जातकों के लिए आज का ये एपिसोड कहीं ना कहीं उनको लाभान्वित जरूर करेगा। और चलते चलते इतना ज़रूर कहूँगा, यदि आपने हमें अब तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करें, ताकि और बहुत सारी चीज़ें जो ये 18 महीनों में हो सकती हैं उनके उपाय भी हम आपको बताते रहें। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देना चाहेंगे। नमस्कार।
प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
14 मार्च मुंबई, 27 मार्च लुधियाना, 4 अप्रैल लखनऊ, 17 अप्रैल पटना, 26 अप्रैल जयपुर।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं। अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें। संपर्क सूत्र nine two six eight three one nine seven four three, eight one three zero nine four eight seven zero three और nine five eight double two four eight zero two nine.
मेरी बहुत दिन से दिली इच्छा थी कि आप जैसे कोई मुझे धर्मात्मा पर महापुरुष मिले और मैं वहाँ जाके जुड़ के और देश समाज से के लिए कुछ कर पाऊँ। कई चीज़ें हैं समाज में, समाज सेवा में भी मन में वो शांति नहीं मिली, जैसा आप समझ सकते हैं कि बहुत सारी गड़बड़ियाँ भी रहती हैं। आज का अनुभव यही है कि मुझे आस लगता है कहीं सही रास्ता मिल गया है, सही मंजिल मिल गई है, जो मैं करना चाहती थी शायद अब मैं कर पाऊँगी। Thank you.
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।